शिवसेना शिंदे गुट के विधायक Sanjay Gaikwad ने Congress सांसद rahulgandhi को लेकर एक विवादित बयान दिया है। Sanjay Gaikwad बोले, rahulgandhi की जीभ काटने वाले व्यक्ति को वो 11 लाख रुपए दे। वहीं Congress ने rahulgandhi के खिलाफ दिए जा रहे आपत्तिजनक बयानों को लेकर प्रधानमंत्री narendramodi और गृह मंत्री amitshah पर निशाना साधा है। नमस्कार, मैं शेख जोया, आप देख रहे हैं The Nagari News. Congress ने कहा है कि अगर नेता प्रतिपक्ष के खिलाफ हिंसात्मक बयान देने वालों पर एक्शन नहीं लिया जाता है तो इसका मतलब है कि ऐसे बयान पीएम और गृह मंत्री के इशारे पर दिए जा रहे हैं। जानकारी के मुताबिक महाराष्ट्र Congress के कार्यकर्ताओं ने बुल्ढाना पुलिस स्टेशन में Sanjay Gaikwad के खिलाफ शिकायत दर्ज कराई। वहीं महाराष्ट्र में शिवसेना शिंदे गुट के साथ सत्ता में काबिज बीजेपी ने खुद को Sanjay Gaikwad के बयान से अलग किया है। बुल्ढाना विधानसभा सीट से विधायक Sanjay Gaikwad ने कहा, rahulgandhi ने विदेश में कहा कि वो भारत में आरक्षण व्यवस्था को खत्म करना चाहते हैं। इसने Congress का असली चेहरा उजागर कर दिया है। अमेरिका की हालिया यात्रा पर rahulgandhi ने आरक्षण खत्म करने के बारे में बात की। ये उस मानसिकता को दिखाता है जो आरक्षण के विरोध करती है। rahulgandhi की जीभ काटने वाले व्यक्ति को मैं 11 लाख रुपए का इनाम दूँगा। राहुल की टिप्पणियाँ लोगों के साथ सबसे बड़ा विश्वासघात है। मराठा, धनगर और ओबीसी जैसे समुदाय आरक्षण के लिए लड़ रहे हैं, लेकिन उससे पहले ही राहुल आरक्षण के फायदे खत्म करने के बारे में बात कर रहे हैं। rahulgandhi संविधान की किताब दिखाते हैं और फर्जी धारणा फैलाते हैं कि बीजेपी संविधान बदल देगी, लेकिन Congress की देश को 400 साल पीछे ले जाने की योजना है। बताते चले, हाल ही में rahulgandhi की अमेरिका यात्रा के दौरान उनसे भारत में आरक्षण पर सवाल किया गया था। इसके जवाब में उन्होंने कहा था कि आरक्षण खत्म करने के बारे में तब सोचा जाएगा जब देश में सभी को समान अवसर मिलेंगे, और फिलहाल भारत में ऐसी स्थिति नहीं है। Congress ने Sanjay Gaikwad के टिप्पणियों की निंदा की है। Congress पार्टी के सोशल मीडिया और डिजिटल प्लेटफॉर्म के अध्यक्ष सुप्रिया श्रीनेत ने 16 सितंबर को एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की और गायकवाड़ की टिप्पणी का जवाब दिया। सुनिए सुप्रिया ने जवाब में क्या कुछ कहा।
लोकतांत्रिक व्यवस्था में पाँच बार के चुने हुए सांसद इस देश के नेता प्रतिपक्ष के लिए जिन शब्दों का प्रयोग बीजेपी या उनके घटक दल कर रहे हैं, इस हिंसा पर वरद हस्त किसका है? ये सारे नफरती चिंटू इस तरह की बात कैसे कर पा रहे हैं? असल आतंकी ये हैं, इनकी जगह जेल में है, ये जेल कब जाएँगे? और अगर इनको narendramodi और amitshah का संरक्षण नहीं है तो क्या इनकी हैसियत और हिम्मत है कि ये इस तरह की बातें कर ले? आपने एक आदमी का नाम लिया, वो और भौंके तो देश को उसकी असलियत और पता चलेगी। पंजाब ने आपको पैदल कर दिया, अभी भी आप अपना पाठ नहीं पढ़े हैं।
जिसकी राजनीति rahulgandhi के आगे पीछे घूमकर चमकी, जब वो इस तरह की बातें करता है तो शर्म आती है। लेकिन असलियत यह भी है कि जब आप Congress के सगे नहीं हुए तो बीजेपी में आपके ऊपर भरोसा कौन कर रहा है? तो आप सिर के बल खड़े होकर चिल्लर पार्टी की तरह चिल्लाएँगे, इस तरह के बेतुके बयान देंगे। लेकिन नेता प्रतिपक्ष के खिलाफ हिंसात्मक बयान देना, हिंसा की बात करना एक लोकतंत्र में बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं किया जा सकता है। और मैं इस मंच से कहती हूं, अगर narendramodi और amitshah इन सब लोगों के खिलाफ एक्शन नहीं लेते हैं तो यह आपके इशारे पर कहा जा रहा है, आपका संरक्षण प्राप्त है। इस देश में लोकतंत्र में हिंसा की लेश मात्र जगह नहीं है। अगर आप लगातार इन चीजों को होने दे रहे हैं तो यह आपके इशारे पर चीजें हो रही हैं और कही जा रही हैं। rahulgandhi को इन चीजों से रत्ती भर फर्क नहीं पड़ता है। rahulgandhi अपना काम बेखौफ होकर कर रहे हैं। rahulgandhi वो व्यक्ति है जिसने देश के साढ़े चार हजार से ज्यादा किलोमीटर पैदल नाप दिए, कन्याकुमारी से कश्मीर। उन्होंने मणिपुर से मुंबई तक इस देश को जोड़े रखने के लिए यात्रा करी, अजनबियों से मिले, लोगों के आँसू पोछे, लोगों को ढांढस बधाया। इस देश को लगता है कि वो एक आखिरी उम्मीद है। बेरोजगारों को लगता है, युवाओं को लगता है, किसानों को लगता है, मजदूरों को लगता है, महिलाओं को लगता है। ये कुछ नहीं है। आप जितना rahulgandhi के खिलाफ जहर उगलिएगा, आप उतनी ज्यादा अपनी फजीहत करवाइएगा लोकतंत्र के चुनावी मैदान में।